रिलेज का परिचय। रिलेज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्प्रिंग, आर्मेचर और इलेक्ट्रिक कॉन्टैक्ट के एक सेट से बने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्विचेस हैं। रिलेज की विशेषताएँ। रिलेज की इलेक्ट्रिकल विशेषताएँ हैं रेटेड कॉयल वोल्टेज, यह वोल्टेज रिले को सक्रिय करने के समय होना चाहिए। सेट वोल्टेज, यह रिले को अपने स्विच को बंद करने की ज़रूरत के लिए निम्न वोल्टेज होती है। ऑपरेटिंग करंट, एक रिले को जितनी राशि पावर को संभालने के लिए बनाया गया है। स्विचिंग कैपेसिटी, कम से कम राशि करंट जो कि रिले के भीतर कॉन्टैक्ट्स के बीच स्विच की जा सके। रिले की कार्य प्रणाली। रिले एक स्विच है जो इलेक्ट्रोमैकेनिकली और इलेक्ट्रिकली बंद और खुल जाते हैं। जब रिले सक्रिय नहीं होते तब कॉन्टैक्ट नॉर्मली ओपन मोड में होते हैं और दूसरे कॉन्टैक्ट नॉर्मली क्लोज्ड मोड में होते हैं। कॉन्टैक्ट्स पर पावर का उपयोग करने से उनका स्टेट बदल जाता है। रिलेज के स्टेट्स। जब रिले के कॉयल सक्रिय हों तब रिले दिए गए स्टेट्स में हो सकते हैं। नॉर्मली ओपन, जब रिले फुली एक्टिवेटेड हो तब नॉर्मली ओपन कॉन्टैक्ट सर्किट को कनेक्ट करता है। नॉर्मली क्लोज, जब रिले फुली एक्टिवेटेड हो तब नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट सर्किट को डिस्कनेक्ट करता है। चेंज ओवर, चेंज ओवर दो कॉन्टैक्ट नॉर्मली ओपन और नॉर्मली क्लोज को कॉमन टर्मिनल से कनेक्ट करता है। रिलेज के प्रकार। रिलेज दो प्रकार के होते हैं। Electromechanical relay, solid state relay. Electromechanical relay. Electromechanical relay में कॉन्टैक्ट मैग्नेटिक फोर्स के द्वारा ओपन और क्लोज किए जाते हैं। एसी और डीसी करंट के द्वारा जब कॉयल सक्रिय हो जाते हैं तो वह मैग्नेटिक फ़ील्ड बनाते हैं। मैग्नेटिक कॉयल आर्मेचर की फेरस प्लेट को आकर्षित करती है। फिर आर्मेचर का दूसरा छोर ओपन होता है और कॉन्टैक्ट्स को क्लोज करता है। Solid state relay. Solid state relay इनसे मिलकर बनता है input circuit, control circuit, output circuit. जब एक निश्चित वोल्टेज की राशि इनपुट सर्किट रिले फ़ंक्शन पर लागू होती है और जब विशेष वोल्टेज पहुँचती है तब कार्य बंद हो जाता है। ये वोल्टेज पिकअप और ड्रॉप आउट वोल्टेज हैं। उपयोग। रिले का उपयोग इनमें होता है डिजिटल सिग्नल को एम्पलीफाई करने में, लॉजिक बुलियन गेट्स का उपयोग कर फ़ंक्शन करते हैं। ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन लाइंस पर त्रुटि या फॉल्ट्स डिटेक्ट करने के लिए। उपयोग के उद्देश्य के आधार पर रिले को दिए गए प्रकार में वर्गीकृत कर सकते हैं। लैचिंग रिले, इनके दो रिलैक्स्ड स्टेट्स हैं। प्राचीन कंप्यूटर्स इस प्रकार के रिले का प्रयोग करते थे।
रीड रिले। रीड रिले एक निष्क्रिय ग्लास ट्यूब के अंदर कॉन्टैक्ट्स के साथ एक सोलेनॉइड में संलग्न रिलेज हैं। पोलराइज्ड रिले। यह रिले का एक प्रकार है जहाँ एक आर्मेचर सेंसिटिविटी को बढ़ाने के लिए मैग्नेट के पोल्स के बीच में रखा गया है। इस रिले का उपयोग प्राचीन टेलीफोन एक्सचेंज में किया गया था। मशीन टूल रिले। इन रिलेज में बड़ी संख्या में कॉन्टैक्ट्स होते हैं और मशीन उपकरण के औद्योगिक नियंत्रण में इनका उपयोग किया जाता है। रैचेट रिले। इस प्रकार के रिले सक्रिय हुए क्लोज्ड कॉन्टैक्ट्स को रखते हैं, उन्हें निरंतर करंट की ज़रूरत नहीं होती। कोएक्सियल रिले। इस प्रकार के रिले अक्सर ट्रांसीवर्स में प्रयोग किए जाते हैं, जहाँ ट्रांसमीटर और रिसीवर्स दोनों एक कॉमन एंटीना को शेयर करते हैं। कॉन्टैक्टर। यह एक हैवी ड्यूटी रिले है जो कि स्विचिंग, इलेक्ट्रिक मोटर्स और लाइटिंग लोड्स के लिए उपयोग किया जाता है। ओवरलोड प्रोटेक्शन रिले। इस प्रकार के रिले मोटरों के तारों को जोड़ने में, मोटर्स के करंट ओवरलोड या केबल्स में शॉर्ट सर्किट को रोकने के लिए प्रयोग किया जाता है। वैक्यूम रिले। यह सेंसिटिव रिले है जो उच्च आरएफ वोल्टेज को संभालने के लिए एक अत्यधिक खाली ग्लास ट्यूब पर माउंटेड होते हैं।